कहते हैं कि शौक में इंसान कुछ भी कर लेता है जब इंसान में कोई जुनून सवार होता है तब उसे समझ में नहीं आता है कि वो कर क्या रहा है लेकिन जब उसे इसका एहसास होता है तब तक देर हो चुकी होती है ऐसा ही शौक पाला है एक इंसान नहीं और कर डाला है ऐसा खतरनाक काम कि अब दर्द ऐसा बेहत परिशान करने वाला हो रहा है अज आपको जिस शक्स के बारे में बताने जा रही है उसने दुनिया को अपने सबसे महंगे इंवेस्टमेंट दिखने के सनक में अपने माथे पर हीरा ही लगवा लिया है ये इन्वेस्टमेंट है 11 कैरिट का गुलाबी हीरा जिसे अब शख्स ने अपने माथे पर ही फिक्स कर वा लिया है तीसरी आँख जैसे नजर आने वाले इस हीरे की वज़़ से शख्स को काफी दर्द का सामना करना पड़ रहा है उसने तस्वीरों के जरिये लोगों को अपने नयलुक को दिखाया माथे पर हीरा टकवा कर अब पस्ता रहा है ये शख्स तो चलिए आपको बताते हैं कौन है और किसने ऐसा काम कर दिया है इस शख्स की पहचान है रेपर साइमरे बाईसिल वोट्स के रूप में हुई है वोट्स को ज़्यादातर लोग लिल उजी वेट के नाम से जानते हैं उसने कुछ समय पहले 11 कैरिट का एक पिंक हीरा खरीदा था आपको बता दें कि इसके लिए वो 2017 से ही पैसा जोड रहा था इस हीरे की कीमत है एक अरब 74 करोड रुपए वोट्स ने सोचा कि अब उन्होंने इतने पैसे खर्च किये हैं तो इस पत्थर को ऐसे यूज किया जाए कि सारी दुनिया देखती रह जाए वोट्स ने अपने इंस्वेश्मेंट को दुनिया को दिखाने के लिए इस हीरो को अपने माथे पर सिलवा लिया उसने 30 जनवरी को इस हीरे के बारे में ट्विट किया था तब ही से लोग इस हीरे के बारे में और ज़्यादा जानना चाह रहे थे दरसल ये तीसरी आँख दुनिया भर के लोगों के लिए चर्चा का विशह बनी हुई है इसके बार अपने फैंस के लिए वोट्स ने इस हीरे की नई तस्विर शेयर की है इसमें देखा गया है कि वोट्स ने हीरे को अपने माथे पर टकवा लिया है 10 से 11 कैरिट का ये हीरा वोट्स की तीसरी आँख जैसी दिख रही है हाला कि वोट्स ने फैंस को ये भी बताया है कि हीरे को माथे पर टकवाने के बाद उन्हें काफी दर्द हो रहा है इसके साथ ही उन्होंने बताया कि ये हीरा उसे काफी महंगा पड़ा है इसकी कीमत वो 2017 से चुका रहा है 26 साल की इस रैपर ने अपने इस नए बॉडी जुएलरी को लोगों के साथ शेयर किया है अब ये हीरा हमेशा वुट्स के माते पर रहेगा उसने इस हीरे को हमेशा के लिए फिक्स कर वा लिया है हाला कि वुड्स अब भी इस हीरे से बेहत परिशान है उन्होंने बताया कि अब हीरे की वज़े से उसके माते में सूजन हो रही है धीरे धीरे उसका माता फूलता जा रहा है सांथ ही अब उन्हें दर्द भी ज्यादा हो रहा है बेरो रपोर्ट खब रहा भी तक